अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। बच्चों, I hope आप सब अच्छे होंगे और अपने हेल्थ का भी ध्यान रखते होंगे। तो बच्चों, आज मैं आपको रिमझिम पाठ्य पुस्तक कक्षा चार में लेसन नंबर इलेवन पढ़क्कू की सूझ की टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज पढ़ाने वाली हूँ। तो चलिए बच्चों, हम टेक्स्ट बुक एक्सरसाइज शुरू करते हैं। सबसे पहले है कविता में कहानी। पढ़क्कू की सूझ कविता में एक कहानी कही गई है। इस कहानी को तुम अपने शब्दों में लिखो। देखो बच्चों, मैंने यह कहानी का मतलब ये जो कहानी थी ना, उसका पूरा सारांश पार्ट टू में लास्ट में मैंने आपको कहा था, तो आपको वहाँ अच्छे से सुनना है और अपने आप ये पूरी कहानी लिखनी है। अब नेक्स्ट, कवि की कविताएँ। तीसरी कक्षा में तुमने रामधारी सिंह दिनकर की कविता मिर्च का मज़ा पढ़ी पढ़ी थी। अब तुम्हें तुमने उन्हीं की कविता पढ़क्कू की सूझ पढ़ी। तो अब हम आगे क्या देखेंगे कि उसमें है क, दोनों में से कौन सी कविता पढ़कर तुम्हें ज़्यादा मज़ा आया? चाहो तो तीसरी की किताब फिर से देख सकते हो। तो बच्चों, यहाँ पे आपको कंपेयर करना है कि आप जब क्लास थ्री में थे तो आपने मिर्च का मज़ा पढ़ी थी, है ना, और आज यहाँ आप पढ़क्कू की सूझ पढ़ रहे हो, तो आप दो, आपको दोनों में से कौन सी कविता पढ़कर बड़ा मज़ा आया, तो आप उसको दोनों को कंपेयर करना और फिर आपको आंसर पता चल जाएगा। मुझे तो कौन सी बड़ी अच्छी लगी, मिर्च का मज़ा। ओके, अब यहाँ है ख, तुम्हें काबुली वाला ज़्यादा अच्छा लगा या पढ़क्कू, या कोई भी अच्छा नहीं लगा? तो आपको जो भी अच्छा लगा आपको उसका आंसर वहाँ पर लिखना है। मुझे तो क्या अच्छा लगा था, मुझे तो काबुली वाला अच्छा लगा। ओके, अब यहाँ है ग, अपने साथियों के साथ मिलकर एक एक कविता ढूंढो, कविताएँ इकट्ठा करके कविता की एक किताब बनाओ। बच्चों, आपको क्या करना है, क्योंकि अभी तो आप घर पे हो, आ, तो इसलिए स्कूल तो अभी आ नहीं रहे हो, तो फिर आपको क्या करना है, आपको कोई भी नई नई कविताएँ ढूंढनी है और आप उसे एक बंच बनाकर आपके पास रखना है, और चाहो तो एक किताब जैसा भी उसको बना सकते हो। ओके, ये एक एक्टिविटी जैसा ही है, तो आप अगर आप करना चाहो तो कर सकते हो। ओके, अब हम नेक्स्ट देखते हैं मेहनत के मुहावरे। कोल्हू का बैल ऐसे व्यक्ति को कहते कहते हैं जो कड़ी मेहनत करता है या जिससे कड़ी मेहनत करवाई जाती है।
मेहनत और कोशिश से जुड़े कुछ और मुहावरे नीचे लिखे हैं, इनको, इनका वाक्यों में इस्तेमाल करें। देखो बच्चों, यहाँ पर आप पढ़ चुके हैं कोल्हू का बैल, ओके? जो कोल्हू का बैल जो पढ़ चुके हैं ना, आपको पता है कोल्हू का बैल यानी जो कड़ी मेहनत, यानी बहुत ज़्यादा मेहनत करता है या फिर जिससे कड़ी मेहनत करवाई जाती है, तो उससे जुड़ा यहाँ आपको उससे जुड़े तीन मुहावरे लिखे हैं। यहाँ पर दिन रात एक करना, सेकंड पसीना बहाना, थर्ड एड़ी चोटी का जोर लगाना। तो उससे हमें क्या बनाना है, इस इन तीन से हमें वाक्य बनाना है। तो चलो हम अब हम वाक्य बनाकर देखते हैं। पहला है दिन रात एक करना, तो उससे हम क्या वाक्य बनाएंगे कि उसने प्रथम आने के लिए दिन रात एक कर दिया। ओके, अब सेकंड है पसीना बहाना, तो अब हम उससे भी वाक्य बनाने वाले हैं कि वह पसीना बहाकर पैसा कमा रहे थे। एंड थर्ड एड़ी चोटी का जोर लगाना, तो हम इसका भी अब वाक्य में प्रयोग करेंगे कि मैंने इस पेपर को पास करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, तब जाकर मैं पास हुआ। तो देखा बच्चों, आप भी इस तरह से नए नए भी और वाक्य अपने आप भी बना सकते हो। अब हम आगे देखते हैं। यहाँ है पढ़क्कू। क, पढ़क्कू का नाम पढ़क्कू पढ़क्कू क्यों पड़ा होगा? तो ये सिंपल सा एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है और उसका आंसर भी एकदम सिंपल है, जो मैंने आपको आगे भी बताया था ना, पढ़क्कू यानी बहुत ज़्यादा पढ़ने लिखने वाला। तो क्यों पढ़क्कू का नाम पढ़क्कू पड़ा होगा? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पढ़ता लिखता होगा। ओके, अब यहाँ है ख, तुम कौन सा काम खूब मन से करना चाहते हो? उसके आधार पर अपने लिए भी पढ़क्कू जैसा कोई शब्द सोचो। तो जैसे पढ़क्कू बहुत ज़्यादा पढ़ता लिखता है, इसलिए उसका नाम पढ़क्कू पड़ा है। तो आपको भी सोचना है कि आपको क्या सबसे ज़्यादा मतलब अच्छा काम करना, मतलब कौन सा काम करना अच्छा लगता है, तो आपका नाम भी वैसा पढ़ना चाहिए। आपको लगता है कि नहीं, मैं ये काम बहुत अच्छे से कर सकता हूँ, तो मेरा नाम भी यहीं पड़ना चाहिए। तो जैसे आ, कोई चित्र, किसी को चित्र करने में बड़ा मज़ा आता है तो उसे क्या कहेंगे? चित्रकार। वैसे ही आपको अगर फ़ोटो खींचना या फ़ोटो लेना, फ़ोटो बनाना वो वगैरह काम करना अच्छा लगता है तो आप उसे क्या कहेंगे? फोटोग्राफर। ओके, तो इस तरह आप ऐसे पढ़क्कू जैसा कोई शब्द सोचो। अब यहाँ है अपना तरीका। हाँ, जब बजती नहीं दौड़कर तनिक पूंछ धरता हूँ। पूंछ धरता हूँ का मतलब है पूंछ पकड़ लेता हूँ। ओके, तो यहाँ पर है कि नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो। यहाँ पे क, ख, ग, घ ये चार वाक्य दिए हैं जो हमें कविता में दिए गए थे, वही सेंटेंस यानी वही वाक्य यहाँ पर दिए हैं। तो उसको हम अपनी, ये सेंटेंस को हम अपनी भाषा में कैसे लिखेंगे? तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ।
यह है क, मगर बूंद बूंद भर तेल साँझ तक भी क्या तुम पाओगे? तो यह पंक्ति, यह कविता की एक पंक्ति है। तो इसे हम इस तरह लिखेंगे, मगर क्या शाम, यह साँझ है तो उसका मतलब क्या हुआ? शाम। तो मगर क्या शाम तक तुम्हें एक बूंद भी तेल मिल पाएगा? ओके, तो यहाँ पर साँझ का मतलब क्या हुआ? शाम। ओके, अब ख, बैल हमारा नहीं अभी तक मंतिक पढ़ पाया है, तो उसे हम किस तरह लिखेंगे? हमारा बैल अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ पाया है। तो यहाँ पर मंतिक का मतलब क्या हुआ? तर्कशास्त्र। ओके, अब यहाँ है ग, सीखा बैल को रखा इसने निश्चय कोई ढब है, तो इसे हम इस तरह से लिखेंगे, इसने बैल को कोई तरकीब सिखा रखी है। ओके, यहाँ ढब का मतलब हुआ तरी तरकीब। अब घ, जहाँ न कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते थे, तो इस वाक्य को हम कैसे लिखेंगे? जहाँ कोई बात नहीं होती वहाँ भी नई बात बनाने लग बनाने लगती थी। ओके, अब गढ़ना यानी यहाँ गढ़ना यानी बनाना। ओके, तो अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज देखेंगे। देखो यहाँ है गढ़ना, क्या लिखा है? गढ़ना। ओके, तो पढ़क्कू नई नई बातें गढ़ते थे, बताओ ये लोग क्या गढ़ते हैं? तो सिंपल से यहाँ पर क्वेश्चन है कि पढ़क्कू क्या करते थे? नई नई बातें गढ़ते थे। तो आप भी बता, आपको भी यह बताना है कि ये जो नाम दिए गए हैं वो क्या गढ़ते हैं। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी उसके आंसर लिखे हैं, तो चलो हम देख लेते हैं। तो सुनार, सुनार क्या गढ़ता है? सुनार गहने गढ़ता है, है ना, सोने के और चांदी के सब जो होते हैं ना गहने, वो सुनार गढ़ता है। ओके, अब यहाँ है लुहार, तो लुहार क्या गढ़ता है? लुहार लोहे की चीज़ें गढ़ता है। ओके, अब यहाँ है ठठेरा, ठठेरा क्या करता है? वो भी बर्तन बनाता है। किसके? धातु के बर्तन बनाता है। अब यहाँ है कवि, तो ये तो बहुत सिंपल है क्योंकि हम अभी आगे कविता पढ़ के आए हैं ना रामधारी सिंह दिनकर जी की, तो उनके ये कवि थे, ये कविता इन्होंने लिखी थी। तो कविता, कवि क्या करते हैं? कविता गढ़ते हैं। ओके, अब यहाँ है कुम्हार, तो कुम्हार क्या बनाता है? कुम्हार मिट्टी के बर्तन बनाता है। यहाँ लेखक, तो लेखक क्या गढ़ता है? लेखक कहानी गढ़ता है। ओके, अब हम नई एक्सरसाइज देखेंगे। यहाँ पर है अर्थ खोजो। ओके, तो नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ अक्षर जाल में खोजो। ये बहुत ही सिंपल है बच्चों। आपको क्या करना है, यहाँ जो शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों को आपको क्या करना है, ये पूरे बॉक्स में आपको खोजना है और क्या करना है, उस पर सर्कल करना है। तो चलो अब हम खोजें। पहला है यहाँ ढब। तो ढब का मतलब क्या है? तरकीब या तरीका। तो तरकीब कहाँ है? ये रहा। तो इस पर हमें सर्कल करना है। अब सेकंड भेद। तो भेद का मतलब क्या हुआ? राज। ओके, तो राज कहाँ है? यहाँ। तो इस पर हमें सर्कल करना है। अब यहाँ है गजब। तो गजब का मतलब क्या हुआ? गजब का मतलब है कमाल। यह रहा कमाल। ओके, अब यहाँ है मंतिक। तो मंतिक का मतलब क्या हुआ? तर्कशास्त्र। तो ये फर्स्ट है तर्कशास्त्र। अब लास्ट है छल। तो छल का मतलब क्या हुआ? धोखा। तो यह रहा धोखा। ओके, तो बच्चों देखा कितना इजी और सिंपल है। तो अब आज हमारे यहाँ टेक्स्ट बुक की एक्सरसाइज फिनिश हो रही है। अब हम मिलेंगे नए चैप्टर में। ओके बच्चों, तब तक बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना ध्यान रखना। Thank you.